हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मी सहली चैनल, तो फ्रेंड्स आज मैं रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ, तो लौकी का पापर बनाने का बिल्कुल नया तरीका आपके साथ सेयर करूँगी, एक हमारे प्यारे बीवर्ष ने फडमाई सी किया था कि मैं बगार इस पापर को कैसे बनाओ, तो मैं खासकर उन्ही के लिए ये वीडियो लेके आई हूँ, उमीद करती हूँ, वो हमारे वीडियो को जरूर देखेंगे, और उन्हें पसंद भी आएगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, फ्रेंड्स, बिल्कुल नया पापर बन इस तरह से लॉकी को पहले छेल ली हूँ, लॉकी को जो छेलते हैं उसे अच्छे से छीलिएगा, उसका ग्रीन वाला पाट बिल्कुल अच्छे से छील के हटा दीजिएगा, नहीं तो पापर का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाता है, तो इस तरह से इसे कट करके पानी में डा जाँगी क्योंकि पानी में डालने से लौकी जो है उसका कलर बिगरेगा नहीं तो ये काला पढ़ जाता है बहुत जल्दी, और इसे 2-3 बार अच्छे से धोके से दो के ले ले रही हूँ तो यहां पर अच्छे से लॉकी को दो के ले ली हो फ्रेंट्स तेक पारें पानी बिल्कुल साफ हो चुका है तो इसे अच्छे से जरूर धो लीजिएगा अब इसे डाले रहे हो मिक्सर जाड में छोटा वाला जाड में इसमें अच्छा से यह पीसेगा बहुत ज्यादा इसका फाइन पेश्ट बनेगा तो इसमें डालके और थोड़ा सा इसमें पानी डालक मिक्सी को और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालके एक बार में साड़ा पानी नहीं डालना है नहीं तो यह गोल गोल सा घूमती रहता है जाड में तो इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालके से पीसके ले आती हूं तो देखिए फ्रेंड से यहां पर अच्छे से लौकी क पेष्ट बना ली हो अब इसे चननी से चान ले रही हो क्योंकि इसमें कुछ न कुछ तो गुठली रही जाता है तो जो इसमें गुठली रह गया होगा टुक्रा रह गया होगा लौकी का वो निकल जाएगा चन के इसे चम्मस से चला के इसका जो पिसा हुआ पाठ है वो निकाल ले रही हूँ और जो मोटा वाला बच गया है उसे फिर से वापस से मिक्सर जार में डालके एक वार अच्छे से पिस लूँगी थोड़ा सा पानी डालके जिससे कि ये बरवाद नहीं जाएगा और अच्छा से पिसके आ जाएगा तो देखिए फ्रेंट्स अच्छे से इसे पिसने के बाद कुछ इस तरह का लौकी हमारा पेश्ट बन चुका है कर दो अच्छे से अब इसे बनाने के लिए ले रही हूं बरतन जिस बरतन में हमें पापर बनाना है तो धियान रखियेगा कि थोड़ा बरतन जो लीजिए गा उसका तल्ली थोड़ा सा मोटा हो बहुत ज्यादा पतलावाला बरतन नहीं लीजिए गा तो इस पेश्ट को प सब्सक्राइब कर लीजिए गा और आने वाले वीडियो देखना चाहते हैं तो नौटिफिकेशन बेल और अल दोनों पर किलिक जरूर कीजिए गा तभी आप हमारे वीडियो को देख पाईएगा और भी आगे बढ़िया बढ़िया वीडियो आने वाला है तो वह देखने के जटपट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंट्स अब इसमें लौकी वाला जो अभी नाप के दिखाई हूं उसमें और पानी डाल दे रही हूं तो अभी इस बरतन में ही पानी डाल दे रही हूं और इसे भी धोके डाल दूंगी तो यह मिला के कुल तीन यह और दो साधा पानी तो पांच कपिस में पानी डाल चुकी हूं अब किसी भी बरतन से यह नाप लीजिएगा कपिया कटोडी कोई भी चीज से आप नाप सकते हैं अब इसे चरहा दी हूं चुले पे चुले पे चलहाने के बाद इस लिक्वीड को थोड़ा देर पहले प पीस के और चुले पे चरहा दीजिएगा तो देखे फ्रेंट्स यह उबलने लगा है आप चाहें तो इस तरह से इसका फेंज उपर में आ रहा है वो भी निकाल सकते हैं नहीं तो कोई बात नहीं है पता नहीं चलेगा जब यह बन जाएगा तो तो इसे कम से कम पांच से सा हूं गैस के फ्लेम को जब तक यह उबलती रहेगा इसी पर तो अब इसमें क्या डालूंगी मैं आपको दिखाती हूं कि आज मैं बनाऊंगी कॉन फ्लार से पापर यह कॉन फ्लार है जो कि हम लोग चाइनीज कोई भी फूड बनाते हैं उसमें इस्तेमाल करते हैं जैसे मं मिल जाता है और पैकेट में भी मिलता है तो आप जो चाहे ले सकते हैं तो यहां पर मैं तीन से चार चमच कॉन फ्लार ली हूं और इसे पानी डालके एक कप पानी डालके और इसे अच्छे से घोल ले रही हूं तो इसमें एक कप पानी और भी आप डाल सकते हैं लेकिन इस में कॉन फुलार भी ज्यादा ही लगेगा तो इसमें एक कप पानी और डाल दे रही हूं एक कप में घोली हूं अच्छा से और एक कप पानी और डाल दी हूं और लौकी में लौकी का पेश्ट और एक कप पानी यानि चार कप उधर दो कप इधर छो कप पानी डाली हूं तो आप 100 ग्राम एदी बना रहे हैं कॉन फलार का पापर, बहुत सारा पापर बन जाएगा क्यूंकि कॉन फलार बहुत ज्यादा फैलता है पकने के बाद और इसे अच्छे से चलाते हुए एक हाथ से कॉन फलार डाली हूँ इसमें और दूसरे हाथ से इसको अच्छे से चलाते रहना होगा जिससे कि ये जमेना तो इसमें डाल दे रही हूँ कलर के लिए थोड़ा सा फूड कलर जो की मिठाई में पड़ता है फ्रेंट्स मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि इसे मिठाई में इस्तेमाल किया जाता है तो आप इसे डाल सकते है बस थोड़ा सा इसमें ग्र एक दम लो फिलेम पर पकाना है जिसे की कॉन फिलार अच्छे से पके अब इसमें डाल दे रही हूँ नमक जब थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तब मैं इसमें नमक डाली हूँ तो आप सारे चीज का ध्यान रखिएगा वीडियो को अच्छे से देखिएगा फिर पापर बना तो अभी इसमें ना मिर्ची डाली हूँ ना ही काली मिर्च डाली हूँ तो कब डालना है वो भी आगे में वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वो डाल के पकाने से इसमें करवा सा टेष्ट आ जाता है तो अभी मैं सिर्फ जीरा डाली हूँ जिसे की अच्छे से फ्लेवर आ को बताऊंगी कि कैसे आपको पता चलेगा कि यह बंद चुका है तो थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा तो इसके लिए आप कोई यह मत कीजिएगा कि वीडियो बहुत लंबा है क्योंकि पापर है फ्रेंट्स और कुछ नया टाइप का पापर है तो अच्छे से समझान यह से चलेगा फिल तरह सा ही आपके लिए लेके आई हूं तो अभी मैं थोड़ा सइस लिक्वेट को लेके और किसी वी प्लेट में इस तरह से डालके देख लीती हुं तो देखिए जैसे डाली हूं वैसे ही है यह इदर वदर बह नह रहा है यानी बेंटर पक कॉनफलाट पक चुका है तो अभी मैं गयस को बंद कर दूँगी तो इसे अच्छे से पका के गाढ़ा कर लीजिए गा और इसे ठंडा होने के लिए रख दे रही हूं जैसे जैसे ये ठंडा होगा अच्छे से ये पक के जम जाएगा और अभी गरम है तो अभी थोरा से ये गीला गीला लग रहा होगा, बहुत ज्यादा, घुटा हुआ काली मीर्च अब इसमें डाल दे रही हूँ, कुटा हुआ काली मिल्च आप देख पारे हैं तो ऐसे करके आप पकाईएगा कि जमने के बाद कुछी इस तरह से हो जाए बहुत ज्यादा पतला ना रहे अब ले ली हूँ पॉलिथिन पॉलिथिन पर थोड़ा सा रिफाइंट तेल डालके इसे अच्छे से ग्रीस कर ले रही हूँ इससे क्या होता है कि पापर चिपकता नहीं है सुखने के बाद बहुत अच्छा से आसानी से निकल जाता है अब इसमें थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा सा पापर में बना ले रही हूँ तो बस देखिए इस तरह से देखिए कि बस हलका सा इसे फैलाना बहुत ज्यादा पतला मत किजिएगा कि क्यों सुखने के बाद और वे बहुत ज्यादा पतला हो जाता है बस इस तरह से हलका सा फैला ले रही तो मत्र चार चार चमच कॉन फॉलार भीम डा ले हैं चशोटा सा टुक्राकी लोककर देखिए अगय कि उप कि इतना पापर पैनके हमारा तैयार होता है साइज बहुत ज्यादा बरा बरामत बनाईएगा जैसे मैं बना के दिखा रही है बिल्कुल वैसे ही बनाईएगा तो देखे फ्रेंट्स यहां पर सारे पापर को बना के डाल दी हूँ सुखने के लिए अभी तो दूप उतना अच्छा आता नहीं है तो अभी मैं घर में ही इसे बना के पंखे के हवा में छोड़ दी हूँ जब धूप आएगा तो दूप में अच्छे से सुखा के इसे तयार कर लूँगी जिसे की लंबे समय तक पापर खराब ना हो तो सुखने के बाद आपसे मिलती हूँ तो देखे फ्रेंड्स यहां पर पापर हमारे सुख के तयार हो गया है और पापर सुखने के बाद काफी पतला हो गया है तो मैं आपको हाथ में लेके दिखाती हूँ कि पापर हमारा कितना पतला हुआ है देखे यह कॉन फुलार का पापर है तो ऐसा ही पतला बनेगा आप देख पारे होंगे, आर पर हमारा उंगली आपको दिख रहा होगा, एकदम सिसा के जैसा चमकदार पापर एकदम पतला पतला सा बना है, तो इसी से ज़्यादा फैलाना नहीं है, बस दाल के थोड़ा सा कल्छी से उसे सेप देखे छोड़ दीजिए, और ऐसा पापर आपका बन के तयार हो जाएगा, तो चलिए आप पापर को फ्राइ कर लिया जाए, पापर फ्राइ करने के लिए तेल को गरम कर ली हूँ और इसमें डाल दी हूँ पापर को, तो पापर काफी पतला है, तो इसे थुरा सा ध्यान से आप फ्राइ कीजिएगा, और खाने में इसका ट रेस्पी आपके लिए लाती रहोंगी तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मिलती हूं अगले वीडियो में फिर से एक नई रेस्पी के साथ थेंक यू